ग्रामर में टुडेस और टॉपिक इस दब प्रिफिक्स, दब प्रिफिक्स मिन्स हिंदी में होता है उप्षर्ख, इन हिंदी उप्षर्ख, ओके, वाट इस दब इनिंग ओप प्रिफिक्स, उप्षर्ख, ओके, जिसके बारे में मैं आपको बताया था कि जो प्रिफिक्स हो उसके just before लगता है उसके पहले लगता है तो इससे read करेंगे a prefix is a letter or letters added before a word to change its meaning means जो prefix एक ऐसा letter या फिर letters होते है because not necessary कि prefix only one letter का ही हो है ना इसमें two या three letters का भी prefix लगता है okay added before a word मतलब word के पहले लगाया जाता है और जिससे उस word की क्या हो जाती है meaning change हो जाती है okay means जो prefix होता है एक ऐसा letter या फिर ऐसे letters होते है जो किसी भी word के before में लगाया जाते है पहले लगाया जाते है जिससे उस word की meaning change हो जाती है Okay and we can also form opposites by adding prefix और जो है हम opposites बनाने के लिए भी opposites means antonyms बनाने के लिए भी wilum शब्द बनाने के लिए भी prefix का यूज करते है Like this you an an, I am in, I an in and d i s this Okay, तो जो prefix होता है यह कहां लगता है Before words, word के पहले Okay, like this k, I, and d kind तो kind के just before क्या write किया है Unkind, जो red color से bold हो रहा है, highlight हो रहा है Un, un, k, I, and d kind तो जो kind है उसके before क्या लगा है Un जो लगा है, वो क्या है Prefix है, उप्शर्ग है तो जो kind, kind का हो गया Prefix unkind, prefix लगा un तो हो गया unkind Correct, incorrect Pure का impure Agree का disagree Okay, मैंस यहाँ पर देखिए जो kind होता है, kind का meaning होता है दयालू Kind का meaning होता है दयालू, तो जब इसमें prefix लग जाता है तो वो हो जाता है तो जो है, kind का opposite हो जाएगा Unkind Okay, then है pure Pure में I am prefix लगा दिया तो यह हो गया Impure Pure means होता है और जब इसमें I am prefix लग जाएगा तो यह हो जाएगा impure और इसके meaning change हो जाएगी यह हो जाएगा अशुद Pure means should Impure means अशुद Okay, the next word है correct C-O-R-R-E-C-T Correct जब हम इसमे I am prefix लगाएगे तो वो हो जाएगा incorrect Okay, the next है agree Agree में D-I-S prefix लगा है वो हो जाएगा disagree Okay, ऐसे ही Use the prefix given below to form opposites Read each word pair allowed Okay, and at first dear students मैं आप सभी को बता दू आप सभी मुझसे पता है कि आप एक question ज़रूर करेंगे कि मैं ये हमें कहां लिखना है या फिर ये वाला book तो हमारे पास है नहीं तो listen carefully कि आपको किसी भी कोई भी book purchase करने की जड़रत नहीं है कोई भी book खरीदने की जड़रत नहीं है आपको क्या लेना है अपना एक notebook लेना है एक copy लेनी है जिसे आप fair book बोलते है तो कोई भी एक थोड़ा जिसमें blank pages हो ऐसी वाली आपको copy लेनी है और उसमें ये सब write करना है कोई grammar का book नहीं मिलेगा आपको अलग से ये आपको all आपकी जो copy है उसमें write करना है fair book में तो suppose आपने English का notebook बनाया होगा तो उसके पीछे थोड़े pages English के लिए थोड़े pages छोड़ दीजिए और पीछे के थोड़े pages लेके वहाँ पर एक page fold करके उसके आगे से grammar राइट करके वहाँ पर इस grammar का राइट कर सकते हैं तब यहाँ पर some words दिये हैं हमें इनमें prefix लगाने हैं and new words बनाना है like first है use UN UN prefix लगाना है first box में second box वाले word में IM prefix लगाना है third box में IN prefix लगाना है and fourth box में dis इस लगाना है तो इन फ़र्स्ट बॉक्स फ्रेंडली फ्रेंडली में अन क्या लगा देंगे प्रिफिक्स लगा देंगे तो वह हो जाएगा अन फ्रेंडली friendly means होता है friendly means इसे बोलते हैं ने किसी के साथ में friendly रहना चाहिए हमें मित्रवत रहना चाहिए है ना friendly means like a friend तो इसमें जब हम un prefix लगा देते हैं तो यह हो जाता है unfriendly तो इसकी meaning भी change हो जाती है means क्या होता है amitr means जो मित्रता पूर्ण ने behave न करे वे भार न करे वो हो गया unfriendly then tidy tidy means होता है saaf तो इसका हो गया untidy then cook cook means पकाया हुआ इसका just opposite होगा uncook means कच्चा equal means बराबर तो इसका हो जाएगा unequal है ना unequal means a shaman equal means एक shaman even अब नीचे जो टू वर्ट्स बच्चे है even and sure तो इसमें un prefix लगा के आपको टू वर्ट्स बनाने है तो क्या होगा uneven और unsure ओके ये two मैंने आपके लिए छोड़ दिया है ये आपको two पील करना है then use I am prefix अब इसमें हमें I am prefix लगाना है तो you know क्या prefix word के before लगता है before word word के पहले okay modest का है immodest modest का immodest and modest means होता है मामूली modest means मामूली और जब हम इसका इसमें prefix लगाते है तो वह हो जाता है immodest means हो जाता है निलज बेशर moral moral means नैतिक इसमें prefix लगाएंगे तो ये हो जाएगा immoral means unethic movable movable means चल इसका पोजिट जब हम इसमें prefix लगाएंगे तो हो जाएगा immovable means अचल pacant pacant means you know pacant marriage ends का आपोजिट हो जाएगा impecent means होता है upon perfect perfect मैं आपको ये complete करना है perfect and possible perfect का होगा imperfect and possible का impossible okay then after है use in prefix तो ये जाएगा direct का indirect justice का injustice curable का incurable complete का incomplete indefinite invisible का आपको right करना है indefinite and invisible ऐसे ही है use dis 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 prefix लगाना है तो disappear appear का disappear honest का dishonest obedient का disobedient connect का disconnect trust का disrespect and respect का disrespect okay ये complete करना है तो at first आपको ये remember रखना है कि जो prefix होता है ये before word means word के पहले लगता है और लगता है आफटर वर्ड वर्ड के बाद लगता है इसके हम some more example देखेंगे like a common common का होगा uncommon patient का impatient the necessary का unnecessary इसमें जो आगे जो un-im ये लगा है ये क्या है prefix है ओके unnecessary proper का improper possible का impossible able का unable perfect का imperfect and pleasant का unpleasant ओके ये तो होगे prefix के example then after then after after prefix ये prefix हो गया कि जो prefix है वो ऐसा letter या फिर letter से जो कि before word क्या किया जाता है add किया जाता है जिससे वोस word की meaning change हो जाती है like un-im in this okay then after next step prefix suffix prefix means before word word के पहले suffix means after word word के बाद suffix a suffix is a letter or letters added after a word okay means suffix एक इसा letter या फिर एसे letter से जो की word के बाद after a word word के बाद दिया जाता है जिससे word की meaning different हो जाती means अलग हो जाती है and we can add suffix such as full or less और जो है हम कौन-कौन से suffix लगा सकते है full or less okay at the end of the word to from adjectives okay word के end में like a care care का होगा careful fear fearless grace graceful sleep sleepless beauty beautiful use useless है नहीं तो यह जो last में affealful ledablesless यह जो लगा है यह क्या है suffix है okay so add a suffix to each word given in the brackets to form the correct adjective and write each in the blanks like a first a blank painting color दिया है तो इसमें क्याएगा colorful a blank and means painful and painful means दर दायक and means घाव a blank person अभी जो जितने भी beggars होते है beggar means भिकारी होते है उनके किसी के home होते है क्या no तुने क्या बोला जटा है homeless person homeless means जिनके home नहीं होते है तो लास्ट में जो lews लगा है वो क्या होगा tell me suffix की prefix very good suffix right a homeless person a helpful child and a colorless careless boy and a petful animal ओके यह होगे suffix अब सम्जो है suffix के example write करेंगे हैं for example kind kind kindness bride dry fit fitness lonely का loneliness lazy का laziness forgive का forgiveness thick का thickness ugly का agliness polite का politeness silly का silliness and bright का brightness ओके यह तो होगे suffix and prefix जो है इसके example तो dear students आपको बेटा इतना write करना है कि only आपको suffix and prefix ओके prefix suffix आपको अगर easily understand करना है कि suffix word के पहले लगता है या prefix word के पहले लगता है तो इसके लिए मैं आपको थोड़ा एक hint दे दू या फिर एक trick बता दू जैसे हम suffix लिखते हैं और prefix write करते हैं prefix and suffix जब हम write करते हैं prefix write करेंगे तो first letter prefix का क्या आता है p right and जब suffix write करेंगे तो suffix का first letter क्या आता है s तो a b c d जो होती है alphabet a b c d e f g h i j k l m n o p q r s t u v w x y z तो उसमें p पहले आता है कि s पहले आता है tell me बताएं तो a b c d में p पहले आता है कि s पहले आता है जब हम a b c d e f g h i j k l m n o p q r s means पहले p आया फिर s आया तो आपको इतना याद रखना है कि prefix का जो p है वो s से पहले आता है तो जो prefix है वो word के पहले लगता है ok and जो suffix है वो s p के बाद में आता है तो जो suffix है वो word के बाद लगता है understand समझाया इतना alphabet में जो P है वो S के पहले आता है तो जो prefix है वो word के पहले लगता है और जो suffix है वो P के बाद आता है S तो जो suffix है वो word के बाद लगता है After a word and before a word Before a word prefix and after the word suffix Okay, do you understood? ये तो only आपको समझाने के लिए था कि S P पहले आता है और S बाद आता है आपको ये remember रखने के लिए है कि जो है prefix कब लगता है और suffix word के पहले लगता है ये बाद लगता है ये फिर prefix word के पहले लगता है ये बाद लगता है Because दोनों का जो जब हम इसे बोलते हैं तो दोनों सेम लगता है prefix, suffix तो हम confused हो जाते हैं तो जो prefix का P ABCD में पहले आता है इसलिए जो है इसे हम ऐसे याद रख सकते है कि जो prefix है वो word के पहले लगता है ओके एंड जो suffix का S alphabet में P के बाद आता है तो हम इसे ये remember रख सकते है कि जो suffix है वो word के बाद लगता है after a word ओके तो देट इस अल वीडियो को एक बार फिर से study material में जब मैं add करूंगी इसे तो आप फिर से इसे एक बार क्या कर लेना carefully सुन लेना तो आपको समझ में आ जाएगा ओके तो देट इस अल टुडेए थैंक यू